वेरी गूड एवनिंग गाईज और वेलकम बेक तो माई यूटूब चैनल एक्स्प्लोरर नजीफ आपि गाईज दोइंग एपसलोटली ग्रेट आज आप लोगों के साथ एक और अच्छी न्यूज में शेयर करना चाहूंगा और वो न्यूज ये है अपने काफिले में एक और गाड़ी एड हो चुकी है और वो गाड़ी ये है आपको दिख रही है और ये गाड़ी डर्ट बाइक है और ये गाड़ी है इंपल्स जो तो हमारे पास टूरिंग बाइक भी है सब्दिर के पास नेकट बाइक है और अब अब अपने पास एक डर्ट बाइक भी आ चु यह गाड़ी को बनाएंगे ऐसी कि कोई पहचान नहीं पाएगा कि यह इंपल्स है सब्बिर ने ऐसी डिजाइन इसके रेडी रखी है ब्लूप्रेंट कि आप खूस हो जाओगे एक्चुली मैं हमेशा कोई भी बाइक मोडीफाई करता हूं सबसे पहले उसके लिए मैंने एक स्केच तयार करता हूं मेरे सिस्टम में और मैं एक्जेक दीखता हूं वो फिगर उसके लगा के के वो कैसी लगेगी तो यह गाड़ी का इंपल्स का ब्लूप्रिंट रेडी हो गया है और अपने काफिले में एक और गाड़ी एड़ हो चुकी है सो इसके ओपर भी राइड करेंगे लेकिन इसके ओपर हम डर्ट ओफ रोडिंग करने में इसमें ज्यादा मजाएगी तो चलो हब यह गाड़ी की खुसी में हम लोग जा रहे कुछ ठंडा गरम पिने गरम तो हमने पी रिया चाही अब नमस पढ़के अब हम जाएंगे यह गाड़ी पर कुछ ठंडा ने भाई में फालस प्योंगा तू क्या पिएगा शब भी यौस्पप रहा है कि यह लुट को पिएगा यह शब्ली फालस पिएगा में भी फालस प्योंगा चलो तो आगे जाता हो और आपसे बात करता हुँ आप एक खुसी की यह है कि हमारे पास हर किसम की गाड़ी आ गई है ठीके एक टूरिंग बाइक हो गई ठीके एक अपने पास डर्ट बाइक हो गई एक नेकेड बाइक हो गई और दो ओला तो अपन के पास है भी और अभी यह गाड़ी एक्चुल में सेकंड ओनर है तो वह हमने परचेस की है और इसको पूरा भी डिकेट्स और एकदम से नहीं बना डालेंगे एकदम डर्ट बाइक और इसके सस्पेंशन तो मैं आपको क्या बोलू इतने अच्छे सस्पेंशन है आय है है भाई ओ भाई साब क्या गाड़ी है तो लगता है इसे चला के प्योर डर्ट बाइक वाली फिनिंग आने वाली है तुमारे भाई को और यह जो ग्लासिस है यह एक्शुल में मुझे नंबर है तो मैं मुशली साम को पहनता हूं सुबह में जरूरत नहीं पड़ती साम को भी इसलिए पहनता हूं कि वेसे था हर क्लियर दिखती है बड़ मुझे आधा या एक नंबर है तो यह मैं थोड़ा ग्लासिस पर्मता हूं थोड़ा कूल भी लगता हूं तो और तो क्या चल बाए चलो काम खतम करो जली से कुछ मीठा कुछ मीठा खाना है बाई ओ सब्बीर जब देखो तो सब्बीर हतियार लेकर कुछ नहीं कुछ गाड़ी में यह बाई करता रेता है और गाड़ी को 150 CC में से 200 CC कब बना देता है पता नहीं चलता एक्शुल में इसकी बैटरी वगेरा वो भी नहीं डालनी हुआ तो अभी रुप जा तो गाड़ी एक ही ठीक में चालू हो गई है तो इसमें अपनको नहीं बैटरी डालनी है और लायान और मैं आपको बता हूं इसका ये देखो ये पूरा सब कुछ इसमें स्वीच वीच दी हुई है मॉबाइल का स्टेंड रखने का है और ये गाड़ी फूल रेडी टू रेस अब इतने सब इसमें बटन है भाई ये तो थोड़ा समझना पड़ेगा कोई लाइट का है कोई मोबाइल के चार्जर का है सारे अलग अलग बटन है चलाने में बहुत कंफर्ट है और ये डर्ट बाइक है तो मतलब के मानों के खाड़े टेकरे जो भी आते उसका पता नहीं चलता क्या है कि अधार ये तंदल ये मज़ा अधार अधार कि अधिक नगर तो ये तना ट्राफिक था चोप बजर में कि क्या बोलों यहां पर जो कि बहुत सारी विराइडीज है और नेशनल कॉल्ड कॉल्ड पर आया हुआ हूं जो कि भागल पर है और अभी मैंने और सब्बी में जो फाइनल किया है वह है डिलक्स पालूदार रोज पालूदार अब यूसुप भाई तेरा कॉल्ड को को है तो बोल रागा यहां पर प्रूफी भी है लेकिन इक अभी यह रात को जब खांके तब खाना है अभी तारूब बताओं नहीं यार कूं कर वापे बिजनेस में ने तरहा है तेरा गारी चलाने के एक्स्पिरेंस के साथ है तब गिर में अभी गारी चला इंस बहुत बड़ी डिसकसन के बाट फाइनल होगा के दो फालू दे ने एक ओल्ड को हो पिते और यह भाई ने अभी जो ट्राफिक कर गारी चलाई तो कैसा लगा वाई इंपल्स चला के तुझे क्या फूल हुआ अभी इतनी ट्राफिक भी चौप बजार है कि मैं क्या बोलो गलट टाइम पर आ गए क्यूंकि राग को खाये बाद एक्शुली हम लोगों को एक और गाड़ी देने कुछ जाना था शब्रित के दोस्त की तो बीजी है तो इसलिए हम लोग अभी आगे आगे अपना भागल पर आगे और यह सबसे पुरा नहीं दुकात है और सबसे पेमास है आए हाई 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 बैए क्या है बैए कोको इधर पास करो और यह रोज फालूदा इधर दो और एक डिलक्स भी इधर दो हाँ हाँ चलिए तो शुरू करते हैं टेस्ट तो अच्छा ही है आगे हम लोग यहां पर पीने आयदे बस तो खुशी की खुशी का मौका है तो कुछ खुशी बाढ़ रहे हम लोग आपस में और वह गाड़ी को इतनी अच्छी पनाऊंगा मैं इतनी अच्छी में सब्दी और युसुप बनाएंगे तो वह गाड़ी एक नमबर लगेगी और एक और गाड़ी हमारे काफिले में एड हुई है ड़्ट बाइक तो यह आप देखो पीछे नेशनल में पालुदा पी लिया है हम लोग ने बहुत मजाई और यह है अपनी सूरत का में रोड चोक बजार यह पूरा रोड जो आप देख रहे हों भाई तो कौन सी कौन क्या चला तो मैं इंपल्स चला हूँगा यह लोग दोनों यह अपनी एक्सप्लोरर नजीफ वाली होला चला यह ला भाई चावी मेरे पास ही है चावी यहाँ पर है गाड़ी तैयार है गाड़ी में पेट्रो हो गए तो मैं आपको बोलना चाहता था कि यह जो पीछे आप देख रहे हो जो टेबल है वह बहुत वक्त से मतलब के एकदम विरांद सा लग रहा था तो मैं बोल रहा था कि जो मेरा बड़ा फिश टेंग था तो मैं सोच रहा तक आप कुछ नया करने के लिए दूसरा चलो तो पहले इसे पानी में रखते हैं थोड़ी देर ताकि टेंपरेचर इसका सेट हो जाएगा तो फिर क्या है फिश को अंदर अपन छोड़ पाएंगे तो मैंने औरेडी टेंग सेट अप कर लिया है यह देखो लाइट स्टार्ट कर दिये अहां है सो यह है कुछ अपन फिश टेंग सो अभी फिश को अंदर छोड़ता हूं क्योंकि उसे इस पानी में डालने के लिए थोड़ा सा उनका टेंपरेचर सेट होना जरूर है तो चलो डालते आओ सो यह रहा मैंने थेली ले ली आ जाओ सो अभी मैं रखोंगा इसे इसके अंदर अब यह होगा टेंपरेचर पानी का और इसका एकदम सेट हो जाएगा वैलकम हम ब्रो इससे अभी थोड़ा टाइम रहने देता हूं और उसके बाद मैं उसे छोड़ता हूं गर्मी बहुत ह सो यह देखने आ गया है नए महमान कौन है यह एकदम ध्यान से देख रहा है कि यह कौन सेटिंग कर दिया है अभी मैं आपको 10-15 मीट में थोड़ा यह सेट हो जाए उसके बाद बताता हूं तो आपको अच्छा लगीगा अभी बच चुके है रात के पहुने बारा और बस सब कुछ हो चुका है जो बाइक है जो डट बाइक है इंपल्स है बस उसे अब थीरे धीरे करके एकदम नहीं जैसी कर दूंगा एकदम अच्छी हो जाएगी फिर उस पर भी राइड करेंगे और यह जो पीछे फिश टेंक है वह भी सेट हो चुका है अभी इसे थोड़ा वक्त लगेगा यह लोग अभी क्या नए है ना सो थोड़ा सा इनको वक्त लगता है एकमोस्फेर में सेट होने के लिए सो एक बार सेट हो जाएगी तो फिर वह एकदम मस्त हो जाएगी तो अभी इसे रहने देते अभी मैं अंधेरा कर देता हूं अच्छा लगेगा और बस देखते रहिए आप चैनल अगर आपको अच्छा लग रहा है लाइक किजिए शेल किजिए सब्सक्राइब करना बिलक रहा है नहीं किजिए रहा है यहिए चैनल अवलीग